तो कैसे हो आप सभी, स्वागत है आप सबका एक और महामुकाबले के अंदर। ससेक्स शार्क्स बनाम सरी के बीच में मैच है, खेला जाएगा county ground hove के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के साढ़े ग्यारह बजे। तो सबसे पहले हम देखेंगे इस वीडियो के अंदर ओवरव्यू क्या रहेगा, वीडियो के अंदर हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे। First of all pitch report देखेंगे कि इस वेन्यू के ऊपर कितने मैचेस अभी तक हुए हैं जो हाई स्कोरिंग हुए हैं, कौन से मैचेस स्लो स्कोरिंग हुए हैं, पिचेस यहाँ पर कैसी दिखती है, स्कोरिंग पैटर्न बेसिकली कैसा रहता है, फिर किस टाइप के बॉलर्स को यहाँ पे ज़्यादा हेल्प मिली है, डायमेंशंस यहाँ पे छोटे हैं बड़े, क्यों यहाँ पर इतने रन बनते हैं, ये भी आपको बताऊंगा। It's a high scoring venue, यहाँ पे प्रति ओवर दस के आसपास रन बनते हैं हर एक ओवर के अंदर। फिर दोनों टीम्स की ग्यारह स्क्वाड के अंदर क्या क्या चेंजेस है, हर एक प्लेयर की प्रोफाइल देखेंगे जिसके अंदर हेड टू हेड, वेन्यू और प्लेयर का फॉर्म रहेगा। और लास्ट मैचअप्स देखेंगे जो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देंगे एक प्लेयर को पिक करने और ड्रॉप करने के अंदर। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए एक मैचअप बताता हूँ, जो टॉम करन है वो टिमाल मिल्स के सामने पांच इनिंग्स में तीन बार आउट हो चुके हैं, 46 रन से 23 बॉल्स में। तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे ये डेटास, तो पूरा वीडियो देखें आप, मजा आएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आती है मैं टेलीग्राम पे दे देता हूँ। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है और आप ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं, I mean इसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है। तो county ground hove के ऊपर मैच है। इस वेन्यू के ऊपर लास्ट टाइम हमने इकतीस मई को मैच देखा था, हमने कवर किया था ससेक्स वर्सेस ग्लोचेस्टरशायर का मैच था, जिसके अंदर ससेक्स ने भाई साहब लास्ट बॉल पे जाके मैच चेस किया। 168 का टारगेट था और ये चेस हो गया लास्ट बॉल पे। इससे पहले 160 बना लास्ट ईयर, ये 17 ओवर में चेस हुआ, 170 बना 19 ओवर में चेस हो गया, 183 बना, लगभग चेस होने वाला था, एक बार तो 258 बन गया था। तो बहुत अच्छा स्कोरिंग वेन्यू होता है। ससेक्स शार्क्स का होम ग्राउंड है, इन्होंने 109 मैचेस खेले हैं, यहाँ पे बावन मैचेस जीते हैं और सरी ने 16 मैच खेले हैं, आठ जीते हैं, सात हारे, एक मैच इनका यहाँ पे टाई हुआ है। और जो पिछले बारह मैचेस इस वेन्यू के ऊपर हुए हैं उनमें एक ट्रेंड ये चलता है, आप पहले बैटिंग करो, बहुत बढ़िया सरफेस होता है रन बनाने के लिए, और आप बड़ा स्कोर बना दो 200 के आसपास, उसको आप डिफेंड कर लो, क्योंकि 12 में से 7 मैचेस यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए हैं। प्रति ओवर 10 के आसपास रन। जो लास्ट मैच था उस मैच में 12 विकेट पेसर का था, 3 विकेट वहाँ पे स्पिनर्स के थे। अभी तक जो 12 मैचेस इस वेन्यू पे हुए हैं, पेसर्स ने 114 विकेट निकाला है, पहली पारी में 60, दूसरी पारी के अंदर एक सौ, आई मीन चौवन विकेट्स है। राइट आर्म पेसर उनहत्तर, लेफ्ट आर्म पेसर पैंतालीस। स्पिनर्स ने चौवन विकेट निकाले हैं, पहली बारी में 21, दूसरी बारी के अंदर 33। मैं साइड होता हूँ। ऑफ स्पिनर्स का 13, लेग स्पिनर्स का 20 और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 17 विकेट है। अब पिच की फोटो देखते हैं यहाँ पे फटाफट। ऐसा सरफेस दिखता है यहाँ पर, बहुत छोटी बाउंड्री, अगर आप यहाँ से देख रहे हो पिच को, कितने पास आपको ये बाउंड्री लग रही है। ये देखो स्टेडियम का पूरा व्यू, पिचेस डायमेंशन 57 मीटर्स की स्क्वायर, सामने 60 मीटर की बाउंड्री है, तो इतना सा ग्राउंड है, इजीली बाउंड्री क्लियर हो जाती है।
Weather forecast is clear and out. अगर आपको देखना हो, हमेशा मैं वीडियो से पहले वेदर फोकास्ट चेक करता हूँ। वहाँ पे पाँच छः बजे मैच स्टार्ट होगा, सात बजे के आसपास, तो आप देखो वेदर क्लियर है पूरा वहाँ। दोनों टीम्स ने 41 मैचेस खेले, 15 जीती है सशक और सरी जीती है 19, एक मैच टाई, छः मैच नो रिजल्ट। इस वेन्यू के ऊपर दोनों टीम्स ने 15 बार आमना सामना किया, 8 बार जीती है सरी और 7 बार ससेक्स जीती, जब दोनों टीम्स इस वेन्यू के ऊपर आपस में खेलती है। रिवर फिक्सर का मुकाबला है, दोनों टीम्स ने भी 7-8 तारीख को आमना सामना किया था। Sussex Sharks Harrison Ward open करेंगे डैनियल ह्यूक्स के साथ, जो बहुत ही क्लासी बैटर है। Ollie Carter, James Coles, John Simpson, Fran Hudson Prentice, Nathan McAndrew, Danny Lamb, Ollie Robinson, Archie Lenham, Tymal Mills आपको दिख जाएंगे इस टीम के कप्तान। टॉम अल्सोप को यार मैंने कहाँ गायब कर दिया, ये रहा, ये खेलेगा यार टॉम अल्सोप। टॉम अल्सोप आपको पक्का खेलता हुआ दिखेगा, वन डाउन या तो टू डाउन इस गेम के अंदर, ठीक है, टू डाउन के आसपास आएगा। बहुत ही क्लासिक प्लेयर है, लेफ्टी बल्लेबाज है, एमपी शहर के लिए खेलता था पहले। सरी डैन लॉरेंस और लॉरी वांस ओपन करेगा, Jason Roy one down, Ollie Pope two down, कप्तान है जैम स्मिथ, डैम सिबले, डॉम आएगा, ठीक है, डॉम भाई ने सोम लिख दिया, डिजाइनर जय हो तेरी। Tom Curran, Jordan Clark, Sean Abbott, Gus Atkinson, Spencer Johnson आपको दिख जाएंगे। दो ओवरसीज प्लेयर फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया खेलते हुए दिखेंगे। हैरिसन वार्ड दो मैचेस में 43 रन है, 119 का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट बारह इकतीस, वेन्यू के ऊपर 10 मैचेस में 220 रन है, तेरह बारह सोलह बत्तीस चौवन, बहुत ही बढ़िया क्रिकेटर है ये भी। बाईस बाद दो इकतीस, पिछले गेम में 68 किया जो कल मैच हुआ था। ह्यूक्स ने 47 किया था कल। कल ये दोनों टीम्स खेल के आ रही हैं, एक मैच में पैंसठ रन से डैनियल ह्यूक्स के, वेन्यू के ऊपर सैंतीस रन है चेस करते हुए, रिसेंट फॉर्म 47, 65, 65, 10, एवरग्रीन। ये ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलना डिजर्व करता था, बट ओडीआई के अंदर कम से कम, बट कहते हैं ना इसकी किस्मत में नहीं है तो नहीं है। सिम्पसन चौबीस मैच तीन सौ इक्कीस रन, एक सौ पच्चीस का स्ट्राइक रेट, एक फिफ्टी है बाईस इनिंग्स में इस टीम के अगेंस्ट। वेन्यू के ऊपर छत्तीस रन जो चेस करते हुए लास्ट मैच में आया था। फॉर्म पैंतालीस नाबाद दो छः एक छत्तीस। जेम्स कॉल्स, मतलब मतलब क्या ही बोलूँ मैं यार, अब पहले मैच में इसको हमने लिया था जब इसने सात रन जीरो विकेट निकाला, तो उसके बाद मैंने एक भी ससेक्स का मैच नहीं खेला। फिर ये बंदा देखो sixty nine run zero wicket, सत्रह रन एक विकेट, चौवन रन एक विकेट, अठारह नाबाद दो विकेट, और इसको हम फिर से इस मैच में लेने वाले हैं। तो समझ जाइए मेरा इशारा किसकी तरफ था। छः मैचेस में अट्ठावन रन जीरो विकेट है, सोने के ऊपर चार इनिंग्स में बॉलिंग कराई है, with the ball with the bat दोनों तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। फैन एडसन प्रेंटिस चार मैचेस में साठ रन, वेन्यू के ऊपर सात मैच में एक सौ छः रन है। रिसेंट फॉर्म जीरो, बारह रन दो विकेट जीरो रन चार रन। पिछले गेम में डेनी लैम खेल रहा था, डैनी लैम खेलते हैं तो फैन एडसन प्रेंटिस का विद द बॉल रोल नहीं रहेगा। टॉम अल्सोप का सात मैच में दो सौ तीन रन है, नीचे बैटिंग करने आता ही है, बैटिंग पर सत्रह एक अड़तीस ग्यारह सिक्सटी एट, चेस के ऊपर इक्यावन नाबाद सत्रह। वेन्यू के ऊपर चौदह मैचों में तीन सौ चौंसठ रन अट्ठाईस की औसत है, बैटिंग फर्स्ट पच्चीस इक्यावन अठारह पैंसठ नाबाद ग्यारह नौ बारह, चेस पे आठ बासठ चार चार अट्ठावन सत्रह जीरो। रिसेंट फॉर्म सही है, लास्ट गेम में बैटिंग नहीं आई बट उससे पहले अट्ठाईस नाबाद सिक्सटी एट की इसने मैच विनिंग नॉक खेली थी इसी टीम के अगेंस्ट रिवर्स फिक्सचर के अंदर।
डैनी लैम का एक मैच में एक wicket bowling first, head to head में वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में जीरो विकेट है। नेथन मैकेंड्रू गोल्डन आर्म, पिछले गेम में तीन विकेट, उससे पहले प्रीवियस हेड टू हेड के अंदर उसने उनतीस रन और तीन विकेट निकाला था, तो वैल्यू आपको हर तरफ से दे रहा है with the bat with the ball. Stump भी तोड़े थे इसने लास्ट टाइम जब भी इस वेन्यू के ऊपर मैच हुआ था, बैनक्रॉफ्ट का I think bold किया था और स्टम्प टूट गया था। जैक कॉर्सन देख लीजिए स्टैट्स। ऑली रॉबिन्सन का छः मैचेस में चार विकेट है, वेन्यू के ऊपर बाईस में उन्नीस, रिसेंट फॉर्म दो एक एक, थोड़ा सा कंसर्न है। टिमाल का चौदह मैचेस में सत्रह विकेट है, बहुत अच्छा आंकड़ा है, एट पॉइंट सिक्स की इकोनॉमी है, तेरह का स्ट्राइक रेट। वेन्यू के ऊपर चौवालीस में सिक्सटी एट विकेट्स है और लास्ट टाइम यहाँ पर इसने फोर फर निकाला था, हमने कैप्टन भी किया था भाई को उस गेम में। आर्ची लैनम चार में दो, वेन्यू के ऊपर आठ में चार विकेट्स हैं। ऑली कार्टर कुछ खास क्या नहीं। हेनरी क्रुकुम्ब, अब देखें पिछले गेम में क्या हुआ था, ऑली रॉबिन्सन ने पहला तीसरा छठवां अठारहवां डाला, हमेशा ऐसे ही करता है, तीन ओवर पावर प्ले में होते ही हैं इसके। टिमाल का दूसरा ग्यारहवां पंद्रहवां उन्नीसवां, एक ओवर पावर प्ले में, एक मिड दो, एक या दो मिड फेस में, एक डेथ में। फियांसन हडसन पेरेंटिस चौथा, नथन मैकेंड्रू पांचवा बारहवां सत्रहवां बीसवां, डैनियल एम का सातवां नौवां, जेम्स कॉल्स का आठवां दसवां चौदहवां उन्नीसवां, कार्सन का चौदहवां ओवर था। अब देखते हैं यहाँ पे डैन लॉरेंस को, सरी के प्लेयर हैं, आठ मैचेस में इस टीम के अगेंस्ट 218 रन आएंगे यहाँ पे, 28 नहीं, यहाँ पे एक डंडा मैंने डिजाइनर को लिख के नहीं दिया था, इसमें मेरी गलती है। 218 रन है आठ मैचेस के अंदर, बैटिंग से 59 not out, 81, 1 19, इस पे 36 16 0 6 और 6 विकेट्स भी है। लास्ट टाइम हेड के अंदर उसने दो विकेट निकाला था। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में एक सौ छिहत्तर रन है, दो फिफ्टीज़ है, तीन विकेट है। देखने लायक इस गेम में इसका प्रदर्शन होगा। लॉरी वांस एक्स प्लेयर है, ससेक्स का पहले से टीम के लिए खेला करता था, इसलिए इस वेन्यू के ऊपर पचास की औसत है। लास्ट टाइम इस वेन्यू के ऊपर इसने 93 की पारी खेली थी बैटिंग फर्स्ट करते हुए, जो यहाँ पर हेड टू हेड के अंदर भी आपको दिख रही होगी। तो कुल मिला के सात मैचों में 203 run at head to head and at this venue चार फिफ्टी है। सात बार इसने थर्टीज़ में स्कोर किया है, तीस से पचास के बीच में बाईस इनिंग्स में। आंकड़े अद्भुत है, रिसेंट फॉर्म खत्म है, छः बारह चार सत्ताईस, मतलब पता नहीं भाई ने क्या किया है, ये क्या कर रहा है भाई, रन बना थोड़े मेरे भाई, दुनिया देख रही है। जसन रॉय ये हैं हमारे सुपरस्टार, कल फिफ्टी करी, सोलह मैच हेड टू हेड में साढ़े पाँच सौ रन है, उनचालीस की औसत, एक फिफ्टी I mean एक शतक पाँच फिफ्टी है, बहुत अच्छा चला है इस टीम के अगेंस्ट पंद्रह इनिंग्स में। वेन्यू के ऊपर छः मैचेस में दो सौ पचहत्तर रन, बहुत छोटा ग्राउंड है जिसके अंदर इसकी तीन तो फिफ्टी हैं, छः इनिंग्स में एक शतक है, दो ही बार फ्लॉप है बारह और पाँच रन वाली पारी में, तो इंपॉर्टेंट एसेट होगा। ऑली पॉप का सात मैचेस में दो सौ बहत्तर रन है और पिछले गेम में नाइन्टी नाइन किया था इसने रिवर्स फिक्सर के अंदर। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा, वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में एक सौ अठारह रन, चौंतीस तेईस नाबाद अठारह चीज़ पे फोर्टी थ्री। जैमी स्मिथ थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर रहा है, अगर टॉप ऑर्डर आपको लगता है जल्दी आउट हो सकता है तो जैमी स्मिथ को ले लीजिए। नौ मैचेस में एक सौ चौबीस रन है। इस गेम में पावरफुल हिटर्स को प्रमोट किया जाएगा, जैसे Jordan Clark, Tom Curran, Abbott. Jamie Smith को शायद नीचे पुश कर दी जाए इस गेम में, अगर जल्दी विकेट गिरे तो बात अलग है। चार मैचों में इकहत्तर रन है यहाँ। टॉम करन चौदह मैच एक सौ अठारह रन सोलह विकटें, वेन्यू पे पाँच मैच में पाँच विकेट है, बहत्तर रन है। डॉम सिबलई चालीस रन हेड टू के अंदर चेस करते हुए। जॉर्डन क्लार्क का पाँच मैच में तीन विकेट, बॉलिंग फर्स्ट दो में दो, बॉलिंग सेकंड एक में एक। वेन्यू के ऊपर ये एक मैच खेला है, एक विकेट निकाला है, एक छः रन से। और रिसेंट फॉर्म ठीक, पाँच रन एक विकेट, तीन रन एक विकेट। एबट लास्ट टाइम भी पिटा था इस टीम के अगेंस्ट इसी वेन्यू के ऊपर हेड टू हेड के अंदर। तो भाई साहब दस की इकोनॉमी है दो मैचेस में। वेन्यू के ऊपर इसके आ, कुछ कितने की इकोनॉमी थी यार, उन्नीस की इकोनॉमी थी। क्रॉस चेक करना पड़ेगा मेरे को फिर से। तो इतनी डेटा में मिस्टेक आ कैसे रही है मेरे समझ के बाहर है यार, ये तो मैं ही गलतियाँ कर रहा हूँ इतनी, मेरी ही गलती है फिर से। उन्नीस के आसपास इकोनॉमी थी इसकी शायद, ठीक है, क्रॉस चेक कर लेना एक बार आप। विकेटलेस गया था, मैटर ये करता है, बल्ले से सोलह रन बनाए थे। और रिसेंट फॉर्म दो रन एक विकेट, छः रन जीरो विकेट, दो रन तीन विकेट, चौबीस रन एक विकेट। गस एटकिंसन पाँच मैचेस के अंदर चार विकेट है, हेड टू के अंदर बॉलिंग फर्स्ट चार में चार, बॉलिंग सेकंड एक मैच में जीरो, दस की इकोनॉमी। वेन्यू के ऊपर तीन में तीन विकेट्स है। रिसेंट फॉर्म खास नहीं है, एक जीरो जीरो एक, ये सीजन इसका गया नहीं। स्पेंसर जॉनसन का एक मैच में एक विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट दस की इकोनॉमी थी। Rory Burns, Cam Steel, Daniel Worrall. तो पिछले गेम में स्पेंसर का पहला, तीसरा, चौदहवा ओवर था, डेथ में डालता ही नहीं है। गस एटकिंसन का दूसरा, सातवां, पंद्रहवा, बीसवां, लॉरेंस का चौथा, नौवां, सत्रहवां, एक डेथ में डालता है लॉरेंस आके। टॉम करन का पांचवा, दसवां, बारहवां, अठारहवां, एबट का छठवां, ग्यारहवां, सोलहवां, उन्नीसवां, जॉर्डन क्लार्क का आठवां और तेरहवां ओवर था। मैचअप्स देखते हैं फटाफट। तो Dan Hughes versus Tom Curran, दस गेंद सात रन एक इनिंग्स में एक बार आउट किया। Dan Lawrence versus Ryan Hudson Prentice, तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया, पांच बॉलों में एक रन देके। जॉन सिम्पसन अगेंस्ट एटकिंसन, आठ गेंदों के अंदर छह रन देके दो बार आउट किया चार इनिंग्स में। लॉरेंस ने तेरह बॉल में तेरह रन देके छह इनिंग्स में दो बार आउट किया। टॉम अल्सोप वर्सेस लॉरेंस, ये दो से तीन लेफ्टीज तो आपको इजीली इस टीम में दिख जाएंगे। तो तीस बॉल चौंतीस रन पाँच इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। तो ये जो है ना हमारे player Dan Lawrence with the ball बहुत इंपॉर्टेंट इस गेम में, बैटिंग से चल गया तो फिर मजे ही मजे, छोटा सा तो ग्राउंड है वैसे ये। Dan Lawrence against Nathan McAndrew, आठ गेंदों में सात रन तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। मिल्स ने इसको तेरह बॉल में उन्नीस रन देके तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। तो मैचअप तो है यार। लॉरी इवांस अगेंस्ट टिमाल, चालीस गेंद चौवन रन नौ इनिंग्स में तीन बार आउट किया। अब नहीं तो लॉरी इवांस आप कब चलोगे, अपने घर के ऊपर खेल रहे हो, मुस्कुराइए। जसन रॉय कोई खास मैचअप नहीं है। लैनम ने लास्ट टाइम इसको आउट किया था पिछला जो मैच हुआ था। Jamie Smith against Ollie Robinson, दस गेंद चौदह रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। Tom Curran versus Tymal Mills, तेईस बॉल छियालीस रन पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया। Common captain Tom Curran, Dan Hughes अलग देना तो नाथन मैकएंड्रू, डैन लॉरेंस है जो स्पेशल होंगे इस गेम में। टिमा मिल्स और लॉरी इवांस को भी आप साथ में रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बनाते हैं तो मेरे लिए कीपिंग सेक्शन के अंदर वैसे जॉन सिम्पसन हिडन पिक हो सकता है, बट आपको पता ही है कि ये जो हमारे भाई हैं जैमी स्मिथ पिछले कुछ गेम्स में बहुत अच्छा खेल के आ रहे हैं, मतलब बस लास्ट गेम थोड़ा ख़राब चला गया। अभी रुकिए, जसन रॉय, लॉर इवांस को मैं बैक करूँगा। डैन ह्यूग्स, ऑली पॉप का फॉर्म ठीक है, बट इस गेम के अंदर देखते हैं कैसा खेलते हैं। बाउंड्रीज छोटी है तो इस गेम में इनको थोड़े से एग्रेसिव शॉट खेलने पड़ेंगे एज कंपेयर टू जो हमने वेन्यू देखे वहाँ पे इनिंग्स को एंकर कर लेते हैं, बड़ी बाउंड्रीज रहती है। Tom Alsop risky, Harrison Ward risky होगा। एबट को ले लीजिए। Lawrence top captaincy option. James Coles starting से मैं कह रहा था, पहले मैच से इसको हमने प्रीफर किया था जब ये बारह पॉइंट देके गया था, बारह परसेंट जनता ने लिया था। उसके बाद ये ऐसा चला कि जनता इसको छोड़ ही नहीं रही यार। मैं सोच रहा था बढ़िया पंत होता अपने लिए, लेकिन फिर उसके बाद मैंने मैचेस नहीं खेले ना ससेक्स के। टिमाल मिल्स, टॉम करन, अब आपके पास नेथन मैकेंड्रू एक प्लेयर की जगह बचती है जो आपकी कीपिंग में ही रहेगी। या तो आप ले लीजिए जैमी स्मिथ को या जॉन सिम्पसन को। एक बार मैं अपनी टीम देखता हूँ, इसमें मैंने कहाँ कहाँ चीज़ों को बैलेंस आउट किया है। मेरे पास बहुत सारे प्लेयर है फ्रॉम सरी, तो मैं कोशिश करता हूँ जॉन सिम्पसन को ही ले लूँ क्योंकि मैं बैलेंस कर रहा हूँ टीम को। और जॉन सिम्पसन के नंबर्स भी ठीक है, ऐसा नहीं कि ख़राब खेला लड़के ने आके। कैप्टन में आपको बताइए टॉम करन से बेस्ट ऑप्शन नहीं, डैन लॉरेंस से भी बेस्ट ऑप्शन नहीं है इस गेम के अंदर। आ, जेम्स कॉल्स को भी आप कर सकते हैं, अच्छा खेला लड़का, मना नहीं करूँगा। आ, पहले मैच से भी कह रहा था मैं कितना इंपॉर्टेंट इसका सीजन में रोल रहेगा। तो टीम मेरी कुछ ऐसी बनी है। All the best, see soon and देखते रहिए Stats Guruji. Spencer Johnson for Ollie Pope can be picked. अभी भी मैं कह रहा हूँ गैस एटकिंसन को भी आप ले सकते हैं ऑली पॉप के बदले। जय हिंद।